कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं? हम UPGK का पार्ट थर्ड देखने वाले हैं, जो है उत्तर प्रदेश की जलवायु क्लाइमेट। इससे पहले हमने UPGK की दो वीडियो जो है, दो पार्ट ऑलरेडी कर लिए थे, आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट यूपीएससी की तैयारी करे, UPPCS की या फिर RO/ARO की, उनके लिए ये जो है UPGK काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। स्पेशल कहूँ तो UPPCS स्टूडेंट के लिए और जो RO या ARO का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हम यहाँ पे देख रहे हैं उत्तर प्रदेश की जलवायु, ठीक है। तो किसी विशाल क्षेत्र में लंबे समय, लंबा समय कितना, तीस वर्ष या उससे अधिक, किसी विशाल क्षेत्र में लंबे समय के दौरान वायुमंडलीय दशाओं को ही क्या कहते हैं, जलवायु क्लाइमेट कहते हैं। एग्जाम्पल की बात करूँ, जैसे तापमान, तापमान चेंज होता रहता है, गर्मी आती है, सर्दी आती है, वायुदाब हो सकता है, हवाएं और वर्षा, ये सब जलवायु के घटक है। उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। तो उत्तर प्रदेश की जलवायु आपको याद रखनी है कैसी है, उष्णकटिबंधीय और मानसूनी जलवायु है। उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है, उष्णकटिबंधीय और मानसूनी जलवायु है। अब हम बात करते हैं उष्णकटिबंधीय जलवायु की। तो देखिए ये जो है बीच में क्या है, ये पृथ्वी की भूमध्य रेखा है। इसके ऊपर क्या होती है, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा होती है और नीचे क्या होती है, साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा। तो कर्क रेखा और मकर रेखा, इनके बीच भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्र को उष्णकटिबंधीय कहते हैं। मतलब ये कर्क रेखा और मकर रेखा, इनके बीच क्या है, भूमध्य रेखा, और जो इसके आसपास का ये क्षेत्र है, इस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, इस क्षेत्र को कहते हैं हम उष्णकटिबंधीय, ठीक है। ये आपको याद रखना है। उष्णकटिबंधीय जलवायु वाले क्षेत्रों के सभी महीनों का तापमान 180 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उष्णकटिबंधीय जो जलवायु वाले क्षेत्र होते हैं, सभी महीनों का तापमान कितना होता है, 180 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। अब बात कर लेते हैं मानसून की। तो ऐसे पवनें जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा परिवर्तित करती है, ऐसी पवनें जो ऋतु परिवर्तन होने के साथ, जैसे ऋतु परिवर्तन सर्दी आती है, गर्मी आती है, तो वो उनके साथ ही दिशा परिवर्तन करती है, तो उसको क्या कहते हैं, मानसून कहते हैं। प्रोफेसर स्टाम्प, प्रोफेसर कैंड्रियो और डॉक्टर हाजी अहमद सैयद ने वर्षों को आधार मानकर दो भागों में विभाजित करा है मानसून को। एक तो कहा है उन्होंने आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश और एक कहा है उपार्द्र एवं उष्ण प्रदेश। आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश को दो भागों में बांटा गया है, एक तो तराई क्षेत्र और एक पूर्वी उत्तर प्रदेश, ये आपको याद रखना है। तो अब आ जाता है तराई प्रदेश, जिसको लोलैंड एरिया कहते हैं। यहाँ की बात करते हैं औसत वर्षा तराई प्रदेश में कितनी होती है, तो 120 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर के बीच यहाँ पर वर्षा होती है। तापमान की बात करते हैं तो जुलाई में 30 डिग्री सेल्सियस रहता है और जनवरी में 18 डिग्री सेल्सियस। क्षेत्र कौन कौन से आते हैं तराई प्रदेश में, ये पूछा जाता है। सहारनपुर, बिजनौर आ जाता है, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, जौनपुर, देवरिया, अयोध्या, ये सब आपको ये जिले याद रखने हैं।
अब आ जाता है पूर्वी उत्तर प्रदेश। तो ईस्टर्न यूपी की बात करते हैं तो औसत वर्षा कितनी होती है यहाँ पर? 100 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर तक। वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कहाँ पर जो है वर्षा की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में, ठीक है। शीतकालीन में इस प्रदेश में चक्रवातों का प्रभाव कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये क्या है, ये तराई क्षेत्र है। तराई क्षेत्र से ऊपर आपको पता है भाबर क्षेत्र होता है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। ये क्या है यहाँ पे, यहाँ पे आपका ये पूर्वी उत्तर प्रदेश है। यहाँ पे वर्षा कितनी होती है, सौ सेंटीमीटर से एक सौ बीस सेंटीमीटर के। और वर्षा की मात्रा यहाँ पूर्व से अगर पश्चिम की ओर जाएंगे तो घटती जाती है, मतलब यहाँ पे वर्षा की मात्रा ज़्यादा होती है, सौ सेंटीमीटर से एक सौ सेंटीमीटर, एक सौ बीस सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब आ जाता है आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश। आर्द्र और उष्ण प्रदेश की बात करते हैं तो वर्षा में विविधता के आधार पर इसे तीन विभागों में बांटा गया है। एक तो मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र आता है, एक आ जाता है पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, एक आ जाता है बुंदेलखंड या जिसको हम पहाड़ी और पठारी क्षेत्र भी कहते हैं। बुंदेलखंड का पहाड़ी का मतलब हम इसको पठारी क्षेत्र भी कह सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र की। तो मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र क्या है, बीच का भाग है ये। औसत वर्षा कितनी होती है, 80 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर। इस क्षेत्र में अगर हम बात करें तो ग्रीष्म ऋतु में धूल, आंधी और लू चलती है। इस क्षेत्र में शीत ऋतु कभी-कभी पाला भी पड़ जाता है, जब ठंड आती है तो यहाँ कभी-कभी पाला पड़ता है। विस्तार कहाँ है इसका, प्रतापगढ़, फतेहपुर, उत्तरी प्रयागराज, रायबरेली, सुल्तानपुर, लखनऊ, हरदोई, फर्रुखाबाद, कानपुर और दक्षिणी शाहजहांपुर इस में आते हैं। बात करते हैं पश्चिमी मैदानी क्षेत्र की, तो औसत वर्षा पैंसठ से 80 सेंटीमीटर कमी होती है। शीत ऋतु में तापमान बारह डिग्री सेंटीग्रेड से चौदह डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। क्षेत्र कौन कौन सा आता है, मैनपुरी, आगरा, अलीगढ़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, मेरठ, गाजियाबाद, इन सब में पश्चिमी वाले में आते हैं। अब बात करते हैं बुंदेलखंड का पहाड़ी, बुंदेलखंड का पठारी कह सकते हैं या पहाड़ी प्रदेश। औसत वर्षा वही अस्सी से सौ सेंटीमीटर होती है। शीत ऋतु में मतलब ठंड में तापमान कितना रहता है, टेम्परेचर रहता है नाइन्टी डिग्री सेंटीग्रेड। क्षेत्र की बात करें झांसी रहता है, ललितपुर, जालौन, हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट, दक्षिणी इटावा और दक्षिणी प्रयागराज। तो यहाँ पे आपका एक क्लाइमेट वाला कंप्लीट हो जाता है उत्तर प्रदेश की जलवायु, ठीक है। जलवायु में आपने क्या पढ़ा, उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। और इसमें आपने मानसून पढ़ा है जो दो भागों में विभाजित किया गया था, आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश, उपार्द्र और उष्ण प्रदेश। आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश में हम मैंने आपको बताया था तराई क्षेत्र और पूर्वी उत्तर प्रदेश, ये सब आपने पढ़ लिया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं जो मैंने इसी में इंक्लूड कर दिया है, ठीक है, जो है उत्तर प्रदेश की ऋतुएं, सीजन्स, ठीक है। चलिए इसकी बात करते हैं अब हम। तो ऋतु की बात करें, ऋतु क्या होता है, तो ऋतु एक वर्ष का छोटा सा कालखंड होता है जिसमें मौसम की दशाएं एक खास प्रकार की होती है। एक वर्ष को कई भागों में विभाजित किया जाता है जिनके दौरान पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा के परिणाम स्वरूप दिन की अवधि, तापमान, वर्षा आदि का एक चक्रीय दशा के रूप में परिवर्तित होते हैं। अब वर्षा और तापमान के आधार पर देखें तो यूपी में तीन प्रकार की ऋतुएं होती है, सबको पता है कौन कौन सी होती है।
आ जाती है आपकी एक तो ग्रीष्म ऋतु, समर की आ जाती है, गर्मी पड़ती है जब वर्षा ऋतु, रेनी सीजन और शीत ऋतु मतलब सर्दियों का टाइम, ये तीन प्रकार की ऋतुएँ होती है। अब हम इस ऋतुओं के बारे में पढ़ते हैं, एग्जाम में यही से क्वेश्चन आता है। सबसे पहले बात करते हैं ग्रीष्म ऋतु की, तो इसका प्रारंभ होता है मार्च और जून में, गर्मी पड़नी स्टार्ट होती है मार्च से। कैसे होती है? तो सूर्य के कर्क रेखा की ओर बढ़ने के साथ ही जब सूर्य कर्क रेखा की तरफ बढ़ता है तो प्रदेश के तापमान में क्या होती है, वृद्धि होनी शुरू हो जाती है और ये जून में अपने उच्चतम बिंदु तक पहुँच जाता है। राज्य में सर्वाधिक ताप कौन से महीने में होता है? तो मई के महीने में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। अधिकतम औसत तापमान जो होता है वो कितना होता है, यहाँ पे जो मापा गया है वो छत्तीस डिग्री सेल्सियस से उनतालीस डिग्री सेल्सियस तक होता है और न्यूनतम की बात करें तो इक्कीस से तेईस डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगर देखें तो सर्वाधिक औसत तापमान राज्य के बुंदेलखंड क्षेत्र विशेष रूप से बांदा में पाया जाता है, ये पूछा जा सकता है आपसे। विस्तार का है प्रयागराज, कानपुर, फतेहपुर, आगरा, ललितपुर, झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा और चित्रकूट। राज्य में अगर हम देखें सर्वाधिक गर्मी, सबसे ज़्यादा गर्मी आगरा और झांसी में पाई जाती है और सबसे कम बरेली में होती है। देखिए यहाँ पे अच्छी तरह लिखा है कि राज्य में जो सबसे ज़्यादा गर्मी, अगर पूछा जा पूछा जाए आपसे किस राज्य में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो आगरा और झांसी में सबसे ज़्यादा गर्मी होती है, सबसे कम कहाँ होती है, सबसे कम बरेली में होती है। मई और जून में अत्यंत गर्म और शुष्क पश्चिमी हवाएं चलती है जिन्हें लू के नाम से जाना जाता है। ग्रीष्म ऋतु में नाममात्र की वर्षा होती है, बहुत गर्मी पड़ती है क्योंकि दस सेंटीमीटर से पच्चीस सेंटीमीटर तक की वर्षा यहाँ पे होती है। अब बात करते हैं वर्षा ऋतु की, तो प्रारंभ जून से हो जाता है, वर्षा लगती है जब बारिश होनी शुरू होती है, जून से अक्टूबर तक होती रहती है बीच बीच में। यूपी में वर्षा बंगाल की खाड़ी से उठने वाले मानसून से होती है। उत्तर प्रदेश में वर्षा कैसी होती है? तो बंगाल की खाड़ी से जो मानसून उठता है वहाँ से वर्षा होती है। जून के तीसरे और चौथे सप्ताह में राज्य के पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी भाग में प्रवेश करता है यह मानसून और इस राज्य में पूर्वा के नाम से जाना जाता है, ये पूछा जाता है। ठीक है, तो जून के तृतीय और चतुर्थ सप्ताह में राज्य के पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी भाग में मानसून प्रवेश करता है और इसे राज्य में पूर्वा के नाम से जाना जाता है। बात करते हैं कि राज्य में अगर हम देखें सर्वाधिक वर्षा, सबसे ज़्यादा वर्षा जुलाई और अगस्त के महीने में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। और राज्य में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है, राज्य कौन सा है? तो गोरखपुर हो जाता है और सबसे कम मथुरा में वर्षा होती है। राज्य के पूर्वी क्षेत्र में औसत वर्षा की बात करें तो 112 सेंटीमीटर होती है और राज्य के मध्यवर्ती क्षेत्र में बात करते हैं तो औसत वर्षा कितनी होती है, चौरानवे सेंटीमीटर होती है। राज्य के पश्चिमी मैदानी क्षेत्र में चौरासी होती है और राज्य के दक्षिणी और पठारी क्षेत्र में औसत वर्षा इक्यानवे सेंटीमीटर होती है। पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा में कमी होती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पूर्व से जब पश्चिम की ओर तरफ बढ़ते हैं, पूर्व से पश्चिम की तरफ बढ़ते हैं तो वर्षा की मात्रा में क्या आती है, कमी आती है। गोरखपुर में छप्पन दिन तक, छप्पन मतलब फिफ्टी सिक्स डेज तक संभावित वर्षा होती है। पश्चिमी क्षेत्र में मात्र बस्ती थर्टी टू दिन तक वर्षा होती है, जैसे गाजियाबाद, शामली, हापुड़, बागपत, इन सब में।
बात करते हैं हम फिर अब प्रदेश में संपूर्ण वर्षा का लगभग तिरासी प्रतिशत वर्षा इसी ऋतु में होती है। शेष वर्षा ग्रीष्म और शीत ऋतु में होती है। मतलब गर्मी और सर्दी में तो थोड़ी बहुत ही वर्षा होती है, लेकिन जब बारिश का सीज़न लगता है सबसे ज़्यादा वर्षा उसी में होती है। सर्वाधिक औसत तापमान तो बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड से चौंतीस तक रहता है और सबसे कम रहता है पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड। अब बात करते हैं हम शीत ऋतु की, मतलब सर्दियों की। शुरुआत कब से होती है? नवंबर से फरवरी तक रहती है सर्दी, नवंबर से शुरू होकर फरवरी तक एंड हो जाती है। राज्य का सबसे ठंडा जो महीना होता है वो जनवरी होता है। शीत ऋतु में प्रदेश के विभिन्न भागों में तापमान में काफ़ी अंतर होता है। जैसे दक्षिण की पठारी और पहाड़ी क्षेत्र का औसत तापमान देखें तो अट्ठाईस पॉइंट तीन डिग्री सेंटीग्रेड है और दक्षिण की पठारी या पहाड़ी क्षेत्र का सबसे कम तापमान तेरह पॉइंट तीन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। मैदानी क्षेत्रों का तापमान कितना होता है? सत्ताईस पॉइंट दो डिग्री सेंटीग्रेड। इन पे आपको बस एक बार निगाह मारनी है और थोड़ा बहुत याद रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रदेश में शीत ऋतु में तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर कम होता है। याद रखना है ठंड कैसे होती है, अगर दक्षिण से उत्तर की ओर जा रहे हैं तो ठंड कम होती है। और उत्तर प्रदेश में शीत ऋतु में पश्चिमी गंगा मैदान का तापमान सबसे कम होता है और सबसे कम वर्षा दक्षिण के पठारी क्षेत्र में ही होती है। अब आ जाते हैं हम प्रश्न की तरफ। तो मैंने आपको जलवायु और ऋतुएँ सीजन्स पढ़ा दी है। अब हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? मैंने आपको बताया, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। और उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय और मानसूनी है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? मैंने आपको बताया था मथुरा में, ठीक है। अब इस तरह से कथन दिए हैं, बताना है कथन दोनों सही है, दोनों गलत है, या एक सही है एक गलत है। हिमालय में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि हुई है, बिल्कुल सही बात है। हाल के वर्षों में हिमालय में बड़े पैमाने पर खनन कार्य हुआ है, तो ये भी सही है। मैंने दोनों पे से राइट लगा रखा है। गोरखपुर जनपद में वर्षा की संभावित अवधि कितनी होती है? तो मैंने आपको बताया भी छप्पन दिन तक वहाँ वर्षा होती है। उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियाँ सोनाकर कैमूर किन जिलों में स्थित है? ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो सबसे ऊंची पहाड़ी जो है उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर और सोना जो पहाड़ियाँ है सोनाकर कैमूर, तो वो मिर्जापुर और सोनभद्र में स्थित है। बात करते हैं प्रदेश का सर्वाधिक नम भूमि वेटलैंड वाला जिला कौन सा है? तो सोनभद्र है। उत्तर प्रदेश में मई जून के महीने में तीव्र चलने वाली पश्चिमी हवाओं को क्या कहा जाता है? लू कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में बंगाल की खाड़ी वाले मानसून को किस नाम से जानते हैं? मैंने बताया आपको पूर्वा के नाम से जानते हैं उसको। बात करते हैं उत्तर प्रदेश में पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा बताया था मैंने आपको, इंपॉर्टेंट है, घटती है। उत्तर प्रदेश में शीतकाल और ग्रीष्मकाल में कैसी वर्षा होती है, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। चक्रवाती वर्षा होती है शीतकाल में और ग्रीष्मकाल में, और संवहनी वर्षा होती है, मतलब हवा वाली। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो गोरखपुर में होती है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक गर्मी पड़ती है? आगरा और झांसी में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है और सबसे कम कहाँ पड़ती है? मैंने आपको बताया था, मुझे कमेंट करके बताया कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम गर्मी पड़ती है। ग्रीष्म ऋतु में उत्तर प्रदेश का औसत अधिकतम तापमान जो है छत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड से उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। पश्चिमी मैदानी क्षेत्र में शीत ऋतु का तापमान याद रखना है आपको, ये बारह डिग्री सेंटीग्रेड से चौदह डिग्री सेंटीग्रेड। और इस तरह राज्य में जनवरी का औसत तापमान पूछा गया है। क्वेश्चन इस तरह ही क्योंकि बनते हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र पश्चिमी गंगा मैदान, वहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है। शीत ऋतु में उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र का तापमान सबसे कम होता है? तो पश्चिमी गंगा मैदान का होता है। वर्षा के वितरण के आधार पर उत्तर प्रदेश को चलिए अब देखते हैं। वर्षा के वितरण के आधार पर उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु विभाग में विभाजित किया गया है? तो दो में विभाजित किया गया है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र तराई क्षेत्र है। उत्तर प्रदेश में जो है शीत ऋतु में तापमान किस ओर कम होता है? तो दक्षिण से उत्तर की तरफ। ये बीस क्वेश्चन आपके हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको अभी क्या करना है, देखिए आपको क्या करना होता है वीडियो से मेरी, आपको सबसे पहले वीडियो को देखना है, उसको समझना है एंड वीडियो को पॉज करके आपको अपने नोट्स बनाते चलना है। पहले आपको जलवायु को समझना है, उसके बाद आप इस तरह अपने नोट्स से जो है वीडियो को पॉज करके बनाते चले। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे मैंने लास्ट में क्वेश्चन कराया वो क्वेश्चन अच्छी तरह से पढ़ना है, उनको भी नोट डाउन करना है एंड उसके बाद आपको यूपी जीके का घटना चक्र ले लेना है। घटना चक्र को में आपको थोड़ा सा नोट्स दिए रखता है, आपको वो पढ़ना है एंड आपको प्रीवियस ईयर के या जो भी एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आए हैं वो आपको लगा लेने हैं। उस क्वेश्चन से आपको आइडिया हो जाता है कि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह के पूछे जाते हैं और RO के एग्जाम में आपके लिए ये जो वीडियो मैं करवा रही हूँ काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। तो आप UPGK की जो तैयारी है वो मेरे चैनल से ईजिली कर सकते हो। मैं आपको हिस्ट्री भी करा रही हूँ जिससे आपके एग्जाम में जो है उस प्रिपरेशन अच्छी हो जाए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड नेक्स्ट मैं UPGK का या हिस्ट्री का कोई टॉपिक लेके आपके सामने आऊँगी।